हाय गाइस, अगर आप एनटीए ugc NET की तैयारी करते हैं तो आपको इस वीडियो में मैं बतलाने वाला हूं कि आपके लिए ugc NET की तैयारी करना ठीक रहेगा या फिर आपके लिए CSIR NET करना ठीक रहेगा। यानी कि इस वीडियो में समझाने वाला हूं कि CSIR NET क्या होता है और ugc NET क्या होता है और आपके लिए इन दोनों में से कौन सा करना चाहिए। क्या आप इन दोनों में से किसी एक के लिए एलिजिबल हैं, क्या आप दोनों के लिए एलिजिबल हैं। ऐसी तमाम चीजें आज के इस सेशन में हम लोग समझने वाले हैं। मेरा नाम Dr. Lokesh Bali है। चैनल को सब्सक्राइब कर ले, चैनल नहीं, चैनल को सब्सक्राइब करने हैं, क्या कह रहा हूं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिए और फिर बढ़ते हैं साथियों वीडियो में आगे। CSIR, देखो CSIR NET की वेबसाइट है एक तो ये अलग से, एक तो इसको देख सकते हो, ये वेबसाइट है ugc NET की। आप इन दोनों वेबसाइट पर जाकर खुद से भी इनके बारे में अधिक डिटेल जान सकते हो। अब सबसे बड़ा सवाल आता है कि ये CSIR NET और ugc NET होता है, उसकी एग्जाम कंडक्ट कौन करवाता है? उसकी एग्जाम एनटीए ही कंडक्ट करवाता है। अब ये है क्या, सवाल सबसे बड़ा ये उठता है। देखो, एक मैं सीधी सी चीज आपको समझा दूं, ज्यादा मैं टेक्निकल चीजों में नहीं जाऊंगा, ये चीज समझ लो आप। देखो, नेट की जो एग्जाम होती है यूजीसी, ये वो बच्चे देते हैं जो आर्ट्स के होते हैं, कॉमर्स के होते हैं, और CSIR NET ये वो बच्चे देते हैं जो साइंस के हैं, यानी विज्ञान वर्ग के। किसके? विज्ञान वर्ग के जितने भी लोग हैं वो CSIR NET के एग्जाम देते हैं। और विज्ञान वर्ग से इतर जो जितने भी, आ, सब्जेक्ट हैं वो ugc NET के अंतर्गत आता है। अगर मैं आज की डेटा की बात करूं तो लगभग 92 सब्जेक्ट की एग्जाम लेता है। कौन लेता है? ugc NET. जबकि अब इसमें कुछ सब्जेक्ट और जोड़ दिए हैं, 100 से ज्यादा ये सब्जेक्ट अब हो गए हैं। ठीक, CSIR NET में कितने सब्जेक्ट होते हैं? CSIR NET में होता है साथियों केमिकल साइंस, और कुल मिलाकर 5 सब्जेक्ट से आपके CSIR NET, life science वगैरह मिला के 5 सब्जेक्ट से आपका CSIR NET qualify होता है। अब देखो, उनके लिए तो आपको एमए करना पड़ेगा, एमकॉम करना पड़ेगा, इसमें आपको एमएससी करना पड़ेगा।
अगर आप एमएससी करते हो इन सब्जेक्ट से तो आप CSIR NET के लिए एलिजिबल हो जाओगे। अब एग्जाम का पैटर्न देख लेते हैं कि एग्जाम का पैटर्न क्या है। ठीक है, एग्जाम का पैटर्न क्या है इस चीज को समझ लेते हैं। देखो CSIR NET की जो एग्जाम लगती है ना प्यारे साथियों, वो लगती है आपकी कितने की, 200 नंबर की एग्जाम होती है। लेकिन उसमें थोड़ा सा लॉजिक काम करता है जो CSIR NET में करता है, जो ugc net में काम नहीं करता है। क्या है यहां पर साथियों, तीन पार्ट में क्वेश्चन आता है और ये जो क्वेश्चन पेपर आता है वो साथियों तीन घंटे का होता है। ऑनलाइन एग्जाम लगती है, एक साथ ही ये तीनों पार्ट करवाए जाते हैं एक ही एग्जाम। लेकिन पहला पार्ट में क्या क्या है ये मैंने आपको अलग-अलग पार्ट के बारे में बता रखा है कि पहले पार्ट में क्या है, सेकंड पार्ट में क्या है, थर्ड पार्ट में क्या है। एक बार इसको देख लेना आप ढंग से, क्वेश्चन का पैटर्न समझ लो। पहले पार्ट में टोटल 20 क्वेश्चन आते हैं। इस पार्ट में हमको 20 में से 15 क्वेश्चन करने हैं। ठीक है, प्रत्येक क्वेश्चन जो आएगा 2 नंबर का आएगा और अगर आपने गलती की तो आपको साथियों पॉइंट फाइव की आपके लिए सजा है, यानी नेगेटिव मार्किंग यहां पर है। पार्ट बी आता है साथियों, ये सामान्य आएगा, ये जनरल आता है, ये आता है सब्जेक्ट का। 40 क्वेश्चन आते हैं, 40 क्वेश्चन में से कोई भी 25 क्वेश्चन आपको करने हैं और एक क्वेश्चन है साथियों वो 3 नंबर का आता है। और यहां पर साथियों अगर नेगेटिव मार्किंग है तो 0.75 आपका कट जाएगा। अब आ जाते हैं पार्ट सी में। यहां पर टोटल क्वेश्चन 60 आते हैं और 60 में से हमको 20 क्वेश्चन करने हैं। एक नंबर का, एक क्वेश्चन का 4.75 नंबर होता है और यहां पर कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती। इस तरीके से अगर आप इनको टोटल करेंगे तो टोटल साथियों क्वेश्चन कितने हैं यहां पर 120 क्वेश्चन। अब हमको 120 में से अटेम्प्ट कितने करने थे, 120 में से हमको 60 अटेम्प्ट करने थे और 60 में से साथियों यानी कि 200 नंबर का हमारा पूरा पेपर यहां पर है। क्या साथियों यहां पर 200 नंबर का पूरा पेपर है, पूरा तरीका है जो CSIR NET का पास किया जाए। यानी कुल मिलाकर ऐसे कर सकते हैं 200 नंबर का पेपर आएगा और 200 में से आपको 120 में से 60 क्वेश्चन करने होते हैं। ये तरीका है CSIR NET का। यूजीसी।